आपका आर्थी सिजलिंग किछन में तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कद्दू की रेसिपी वो भी दो दो रेसिपी लेकर आई हो अगर आपको कद्दू खाना बिलकुल भी पसद नहीं है तो यह रेसिपी आपके लिए है आज मैं आपके लिए यहां पर बना रही हूँ एक कद्दू की चटपटी सब्जी और साथ में कद्दू का मीठा तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए वीडियो को स्टाट करते हैं तो आईए सबसे पहले सब्जी बनाते हैं तो इसके लिए मैंने आदा किलो कद्दू ले लिया है और इसे बड़े-बड़े पीसिस में इस तरह से कट कर लिया है इस सब्जी को बनाने के लिए आप हरा वाला कद्दू ही यूज करें तो सबसे पहले कडाई में तेल ले लेंगे तेल को थोड़ा गरम होने देंगे और उसमें डालेंगे एक चुथाई चमच के करीब हिंग अब साथ में हम डालेंगे एक तेज पत्ता, दो से तिन लाल मिर्च, एक चमच जीरा और आदा चोटा चमच मेथी दाना और इसको थोड़ा सा भून लेंगे और अब हम डालेंगे एक मेडियम साइस का प्याज, बारी कट करके और अब प्याज को हम पकने देंगे तो प्याज को हम पूरी तरह से गोल्डन ब्राउन नहीं कर रहे हैं हलका सा जब इसका कलर चेंज हो गया है तो मैं इस पे डाल रही हूँ आदी छोटी चमच मीथी सॉंफ साथ ही हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चमच लैसुन और अद्रक का पेस्ट मीथी सॉंफ आप इस सबजी में जरूर डालेगा इसका फ्लेवर कद्दू की सबजी में बहुत ही अच्छा आता है मसालों को कुछ देर पकाने के बाद हम इसमें डालेंगे दो बारी कटे हुए टमाटर और साथ ही डालेंगे हम यहां पे दो चोटे चमच धनिया पाउडर एक चोटे चमच हल्दी और नमक स्वाद अनुसार इन सबी मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और टमाटर को पकने देंगे तो हम टमाटर को यहां पर ढखकन लगा के पकाएंगे तो आप देख सकते हैं कि टमाटर हमारे अच्छे से पक चुके हैं और आप चाहे तो यहां पर कश्मीरी लाल मिर्च का यूज़ भी कर सकते हैं बट मैंने इसमें नहीं यूज़ किया है और अब हम इसमें डाल देंगे अपनी कद्दू की सबजी को और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हमें कद्दू को पकाना है इसके बाद हम बाकी के मसाले पकने के बार डालेंगे तो सबजी अच्छे से मिक्स हो गई है अब हम इसे ढखकन लगा लेंगे और इसे धीमी आच में पकने के लिए छोड़ देंगे और जब सबजी पक चाहेगी तो उसके बाद हम बाकी के मसाले इसमें एड़ करेंगे तो बीच बीच में आप इसे हिलाते रहिए और चेक भी करते रहिए कि आपकी सबजी पक गई है या नहीं तो अभी देखिए कद्दू को पकने में थोड़ा सा टाइम लगेगा तो थोड़ी देर हम इसे और पका लेते हैं तो यहां आप देख सकते हैं कि हमारे सबजी पक कर बिल्कुल तयार हो चुकी है अब हम इसमें कुछ मसाले एड़ करेंगे जो कि इस कद्दू की सबजी में जान डालेंगे तो यहां पर मैंने ले लिया है आदा चोटा चमच एजवाइन इसको अब हम हाथ में इस तरह से मसलेंगे और इस सबजी में एड़ कर देंगे तो साथ ही हम इसमें डाल देंगे एक बड़ा चमच चीनी और साथ में हम डालेंगे एक चमच अमचूर पाउडर और इस सबजी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो अमचूर पाउडर डालने वाली वीडियो मेरे से लीट हो गई है तो वो मैं आपको नहीं दिखा चकती हूँ बट मैंने इसमें अमचूर पाउडर डाला है और आपी जरूर डालेगा तब अब ही सब्जी जो है खटी मिथी बनकर तयार होगी एक दम चट्पटी से सब्जी तयार होगी तो चलिए हमारे इस चट्पटी से कद्डु की सब्जी को हम सफ कर लेते हैं आप भी एक बार जरूर बना के देखना और कमेंट बोक्स में मुझे जरूर बताना तो आएब हम अपनी अगली रेसिपी की और चलते हैं तो कदू का मीठा बनाने के लिए मैंने ले लिया है चार चोटे चमच घी के यानि की दो बड़े चमच आप घी ले लीजिए और यहां पर मैंने 200 ग्राम के करीब कदू लिया है उसे चोटे-चोटे पीसिस में कट कर लिया है आप चाहे तो इसको हलवे की तरह भी बना सकते ह इसे रर्छोटे हैं यहां पर r produkt मेरे मिया है 1bled कद्ध्रों में 2 र gjी कमच में मेरे पख़िए 2त 3ड के लएते हैं इसमें मेरे जब यहां पकाना है अच्छे लगत्रों करें दाते हैं समर्थ कद्ध्द हमाचिल की पारंपरिक द्रीपी इसी तरह की और भी रेसिपी में आपके साथ आगे शेयर करती रहोंगी, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा, साथ ही बैल इकन को भी प्रेस कीजेगा, तो यहां पर मेरा कद्दू अच्छे से पक चुका है, यह देखिए, कितने अच्छे से मैश हो रहा है, साथ ही यहां पर मैंने पांच पड़े चमाच चेनी एड़ कर दी है, मीठा भी आप अपने हिसाब से इसमें कम यह जादा एड़ कर सकते हैं, और अब मैं डाल रही हूं यहां पर थोड़ा सा नेम्बो का रस, ताकि जो हमने चेनी इसमें डाली है, वो जमेना, उसकी चाश आप इसमें डालना चाहें तो डाले या फिर विदाउट फूड कलर भी बहुत अच्छा बनता है, खाने में भी और देखने में भी तो बस अब हम इसे थोड़ी देर और पकाएंगे ताकि हमारी जाशनी थोड़ी सी सूख जाए और कंदू के अंदर अच्छी से चाशनी जाएं और यह देखिए तो हमारा कंदू का मिठा बिलकुल तयार है हिमाचल में शादियों में परमपरिक तौर से सबसे पहले मीठा ही सर्फ किया जाता है और मीठे में भी बहुत सी वराइटी अलग अलग वराइटी इसके मीठे बनाया जाते हैं तो वहां पर एक वराइ को भी प्रेस कीजेगा ताकि आपको मेरी आने वाली सबी वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सकें तो आज मैंने आपके साथ कदू की दो रेसिपी शेयर की है एक कदू की चटपटी सबजी और साथ ही कदू का मीठा आपको जो भी चीज पसंद आई हो जो भी रेसिपी आपक तो उसको आप एक बार जरूर ट्राइ कीजेगा अपने आप भी खाईएगा अपने घरवालों को भी खिलाईएगा और कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा कि आपको इसमें से कौन सी रेसिपी पसंद आई और मिलते हैं अब आपको एक नई वीडियो के साथ अब तक क आपके लिए बाबाई टीक केर